हे गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सभी लोग मैं उमीद करती हूँ कि आप सभी एकदम अच्छे होंगे तो टाइटल पढ़के ही आप समझ चुके होंगे कि आज के साड़ी ड्रेपिंग क्या है तो आज मैं आपको बताऊंगे कि सिर्फ एक सेफटी पिन की हेल्प से आपके इस तरीके से साड़ी को एकदम परफेक्टली ड्रेप कर सकते हैं जिससे कि आपका फिगर एकदम स्लिम नजर आएगा और जब आपके साड़ी सिल्क साड़ी है सैटिन साड़ी है तब भी आप एक सेफटी पिन का यूज़ करके उसको ड्रेप कर सकते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे साड़ी का बेसिक टक जो है वो कंप्लीट करेंगे तो इसके लिए हमें साड़ी को ड्रेप करना इस्टार्ट करना है राइट साड़ी से साड़ में लेते वे यहां आपको साड़ी से स्टार्ट नहीं करनी है देखे मैं साड़ी से साड़ी क मेजर कीजिए अगर आप स्लीपर फ्लेट पहन रहे हैं तो आपको फ्लोर लेंद ऐसे ही मेजर हो जाएगा साड़ी का अब देखे फ्रंट में लाके मैंने सेंटर तक साड़ी को टक किया है और उसके बाद में सारा साड़ी का फैब्रिक छोड रही हूँ और पल्लू तक मैं पहुच गई हूं इस पलु को मैंने पकड़ कर पीछे से घुमाया है और मैं इसे फ्रंट में लेके आ जाओंगी यानि आपको एक circle पीछे से गुमाना है अब front में लाने के बाद आप पल्लू को पकड़ लीजे पल्लू की एक corner को पकड़िए क्योंकि यहाँ पर हम पल्लू की छोटी-छोटी plates बनाना स्टार्ट करेंगे पहली plates आपको थोड़ी सी चौड़ी रखनी है बाकी जो पीछे की सारी plates हैं वो पहली plate के comparison में थोड़ी सी चोटी-चोटी रखनी है ध्यान आपको यह रखना है कि जो यह border है यह हमीशा बाहर की तरफ रहना चाहिए अगर आपकी पूरी एक plate नहीं बन पा रही है तो आप दो बहुत ही चोटी-चोटी plates डाल लीजे जैसे कि मैंने अभी डाला है लेकिन border को आप बाहर की तरफ ही रखिए तो इस तरीके से पल्लू की plates बनाने के बाद हम एक-दो बार इस पल्लू को जटक लेंगे क्योंकि सारी हमारी satin है, silk है अराम से line up हो जाएगी सारी plates और थोड़ा सा हाथ को उपर करके थोड़ा-थोड़ा fabric लेके मैं यहाँ पर जितनी भी पल्लू की plates है ना उनको एक बार equally कर लूँगी एक बार उनको arrange कर लूँगी जिससे कि अगर मैं इसको shoulder पे रखके safety pin लगाऊंगी तो वो easily लग जाएगी तो कुछ इस तरीके से मैंने सारी plates को line up कर लिया है यह देखे इतना fabric हो गया है arrange उसके बाद मैंने इसको shoulder पे रखा है और मैं यहाँ पर पल्लू की length को major कर रही हूँ जो कि आपको normally knee length से नीचे ही रखना है तभी आपका सारी का जो gray से वो नजर आएगा और उसके बाद मैं shoulder पे जो मैंने पल्लू रखा है इसको मैं safety pin से secure कर लूँगी blouse के अंदर से अच्छे तरीके से यही एक safety pin है जो पूरी draping में मैंने use किया है इसके आगी हम कोई भी safety pin use नहीं करेंगे अब जो हमने पल्लू बनाया है इसके अंदर के side का जो border है वो हम लेंगे और उसको हमने खीचते वे जो fabric है हम आगे की तरफ लेके आएं देखे कमर के side मैं उस fabric को खीचते वे लेके आई हूँ इस fabric को हमें क्या करना है बहुत ही roughly इसका कुछ measurement नहीं है roughly मैंने इसको कमर में टक कर लिया है तो कमर में टक करने के बाद अब हमारा right side का fabric बचा तो मैं right side में जाकर जो fabric है उसको उठाऊंगे और नीचे की जो plates है उसको बनाना इस start कर दूँगी तो one by one मैं सारी plates को complete कर लूँगी हाथ को मैंने थोड़ा सा tilted रखा है और जितना मेरा हाथ का जो shape है जितनी मेरा size है उसी की size की मैंने याँ पर plates बना ली है तो ये plates हमें कहां तक बनानी है जहां तक ये मेरी सारी जो tuck kiwi है उतना जितना fabric बचा है उसकी हम सारी plates बना लेंगी एक बार plates जैसे ही बन जाती है तो जो टक किया वा fabric है मैंने उसको वहाँ से हटा लिया है और हटाने के बाद मैं सारी का सबसे उपर वाला point जो सारी का border है उसको पकड़ के जो नीचे की plates है उनको एक बार rearrange कर लूँगी equally कर लूँगी और equally करने के बाद मैंने एक दो बार roughly इसको जटक लिया है जटकने से क्या होगा कि जो भी आपकी सारी है उनकी plates जो है वो automatically line up हो जाएगी उसके बाद देखिए मैं उपर की जो border की plates है उनको पकड़ के क्या कर रहे हूँ सारी plates को down ले जा रही हूँ आधा आध cm जिससे कि आपकी हर एक plates जो है वो अच्छे से नजर आईगी अब इन सारी plates को आपको अपने नाभी के belly button के just नीचे आपको टक करना है तो हलका सा मैंने जहां मुझे टक करना है वहां मैंने थोड़ा सा rearrange करके और नाभी के just नीचे मैंने टक कर लिया है साइड के दोनो आभी से थोड़ा सा खिसक जाया तो आप इसको घूमावी सकते होगी कि पेटिकोट है तो घूम जाएगा अब देखिए right side का fabric चुटावा है और left side का fabric दोनों ही आपके चुटे हैं इनका हमें क्या करना है कि जो right side से fabric आपका चूट गया है यहां से आपको हाथ डाल कर जो आप खीच सको उतना खीच लेजे जिससे कि आपकी जो कमर का लुक है वो एकदम slim लगेगा तो देखिए मैं इसको खीचते हुए right side में लेके आई हो और right side में लाकर मैं इसको क्या कर दूँगी simple सा टक कर दूँगी तो अब आपकी यह साड़ी कहीं पे भी नहीं खिसकेग तो कितना tight fitting का look आ रहा है slim look नजर आ रहा है साड़ी एकदम fitting की पहनी गई और सिर्फ हमने एक safety pin का use किया है अब हम final touch up देदेंगे जो भी पल्लू की plates है नीचे की plates है उनको अच्छे से line up कर देंगे equally rearrange कर देंगे तो यहाँ पर हमारा look जो है वो complete होता है तो guys यह है मेरा final look आप देख सकते हैं साड़ी में हमने सिर्फ और सिर्फ एक safety pin का use किया और लग भी नहीं रहा है कि आपके साड़ी सिर्फ एक safety pin के use करके drape की गई है इससे साड़ी जो है फटेगी भी नहीं और साड़ी कहीं पे भी नहीं जाने वाली है बहुत ही अच्छी plates आई है बहुत ह अच्छा इसका look आएगा तो अगर आप beginners है तो आप भी इस वीडियो को follow करके इस तरह की साड़ी को definitely trip कर सकते हैं मिलते हैं हम एक next वीडियो के साथ till then take care and bye